ट्रेडिंग 360 में गाइस आपका स्वागत करता हूँ Jindal poly investment and finance company के साथ में, जो कि कंपनी जो है इन्वेस्टमेंट फर्म है गाइस। और कंपनी के अगर मार्केट कैप की बात करें तो 520 यानी 520 करोड़ का मार्केट कैप है, 26 का इंडस्ट्री पी है, उसके कंपैरिजन में स्टॉक का पी काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड है। आरओसी की बात करें तो 55 परसेंट, आर की बात करें तो 54 परसेंट, बुक वैल्यू काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है गाइस। और जबकि उसके कंपैरिजन में स्टॉक का जो प्राइस है मात्र 495 पर ट्रेड कर रहा है, six five six fifty three का स्टॉक हाई लगा चुका है। डेट कंपनी पर 1186 करोड़ का कंपनी के ऊपर डेट है, तो डेट काफ़ी ज़्यादा है कंपनी पर। जितने जितनी बड़ी जितने बड़े मार्केट कैप की कंपनी है गाइस, उससे ज़्यादा इस पर डेट है कंपनी पर, ये थोड़ा सा निगेटिव फैक्टर है। इसके अलावा अगर सिक्स मंथ्स का अगर आप चार्ट देखेंगे गाइस तो ये fifty two hundred D M A पर आने के बाद, यानी उसके नज़दीक आने के बाद अब वापस अपसाइड जाने को बिल्कुल स्टॉक तैयार बैठा हुआ है। अगर मैं बात करूँ उसके सेल्स की तो आप देखेंगे 747 करोड़ की कंपनी ने सेल्स दर्ज की है, जो पिछले सितंबर क्वार्टर में मात्र forty four hundred eighty one crore की थी। तो यहाँ काफ़ी ज़्यादा सेल्स इंक्रीज़ हुई है गाइज। और अगर मैं बात करूँ नेट प्रॉफिट की तो नेट प्रॉफिट जो है 561 से डिक्रीज़ होकर 54 का 54 करोड़ का हो चुका है। तो कहीं ना कहीं जो कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो जो है कम हुआ है गाइस, 673 से 235, और एक्सपेंसेस कंपनी के बढ़ चुके हैं। ये थोड़ा सा नेगेटिव है। बाकी कंपनी की बुक वैल्यू काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है गाइस, और प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, कोई लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है। आप देखेंगे सारे मैटर पैरामीटर्स जो हैं पॉजिटिव हैं। एक साल में 53% का रिटर्न दिया इस कंपनी ने। 2500 करोड़ से ज़्यादा, 2500 करोड़ से ज़्यादा के कंपनी के पास रिजर्व्स हैं। उसके कंपैरिजन में बोरोइंग जो है वो मात्र 1186 करोड़ की बोरोइंग है, तो डेट फ्री कंपनी को कंसिडर किया जा सकता है। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो जो कि स्ट्रॉन्ग 74% से ज़्यादा की है गई, 75% के आसपास। एफ I eyes ने हाल हाल ही में मतलब अपनी स्टेक इंक्रीज़ की है जो पॉइंट जीरो फोर परसेंट की है। डी I S की होल्डिंग है point four four percent, public की होल्डिंग है 24% से ज़्यादा की। तो ओवरऑल एक बाय बनता है गाइज आपको करंट लेवल पर। आज इसमें 5% की तेज़ी थी, अभी और भी अपसाइड मूवमेंट आपको इस स्टॉक में दिखाई देगी। तो सात सौ रुपये का टारगेट ये आपको दिखा सकता है। शॉर्ट टर्म अगर एक से दो महीने आप इसको होल्ड रखते हैं, बाकी अभी शॉर्ट टर्म में अगर स्विंग आपको करना है तो जैसा कि मैंने आपको बताया सात से दस परसेंट का प्रॉफिट आपको जहाँ मिलता है वहाँ आप प्रॉफिट लेके एग्जिट भी कर सकते हैं। तो ये जो है लॉन्ग टर्म के लिए भी अच्छा स्टॉक है, काफ़ी वॉलेटाइल काफ़ी ज़्यादा है, बट एक अच्छा बाय बनता है गाइस क्योंकि बुक वैल्यू काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कंपनी की। तो Jindal poly investment and finance company limited को अपनी वॉच लिस्ट में जरूर रखिएगा। अब चलता हूँ मैं सेकंड स्टॉक की तरफ गाइस।
कंपनी का नाम है Mac power C N C machines. ये कंप्यूटराइज जो सी एन सी मशीन्स होती हैं गाइस, जिसमें एक न्यूमेरिकल वैल्यू देने के बाद में वो कंपनी जो है वो प्रोड्यूस करती है या मोल्ड करती है स्टील और आयरन को। तो Mac power C N C machines वही मशीन है गाइस, उसकी मैन्युफैक्चरिंग मैन्युफैक्चरिंग करती है कंपनी। बात करें मार्केट कैप की तो देखें 352 करोड़ का मार्केट कैप है, इंडस्ट्री पी थर्टी फोर का, इसके कंपैरिजन में स्टॉक का पी काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड है। आर ओ सी की बात करें तो 23 परसेंट से ज़्यादा की है, आर ओ ई की बात करें तो 16 परसेंट का है। आ, और डेट कंपनी पर मात्र आठ लाख का यानी एट लैक्स का कंपनी पर डेट है। कंपनी की बुक वैल्यू काफ़ी स्ट्रॉन्ग है नाइन्टी वन रुपीज़ की। करंट प्राइस थ्री फिफ्टी पर ट्रेड कर रहा है, फिफ्टी थ्री फिफ्टी टू पर, और हाई कंपनी का स्टॉक जो है फोर नाइनटीन का लगा चुका है। तो अच्छे खासे वैल्यूएशन पे स्टॉक अवेलेबल है गाइस। आप देखेंगे इसके मोमेंट को तो एक लंबा कंसोलिडेशन दिखाने के बाद कंपनी चलती है अपसाइड की तरफ। अपसाइड में जाने के बाद में यहाँ कंपनी ने किया रेस्ट और अभी अपसाइड लगा जाने के लिए का तैयार बैठा हुआ है स्टॉक। मैं बात करूँ अगर सेल्स की तो आप देखें fifty three percent fifty three crore की सेल्स कंपनी ने दर्ज की है सितंबर क्वार्टर में, जो कि फिफ्ट पिछले साल 52 करोड़ 75 लाख थी। लगभग ऑलमोस्ट उन्नीस नाइनटीन ट्वेंटी का ही डिफरेंस है गाइस, थोड़ा बहुत इंक्रीज ही हुई है sales quarter over quarter, year over year. और अगर हम बात करते हैं नेट प्रॉफिट की तो फोर पॉइंट यानी four point three five crore से डिक्रीज होकर three point eight five crore की रह चुकी है। तो कहीं ना कहीं कंपनी के कंपनी के जो रिजल्ट्स हैं गाइस बिल्कुल सही हैं, अट्ठारह बीस का डिफरेंस है नेट प्रॉफिट में। और जो है बात करते हैं सेल्स की तो सेल्स जो है इंक्रीज़ हुई है ईयर ओवर ईयर। इसके अलावा अगर कंपनी का आप देखेंगे प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ दोनों पॉजिटिव हैं गाइस, लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है। 93% का रिटर्न दिया इसने एक साल के अंदर। रिजर्व्स की बात करें तो 81 करोड़ के कंपनी के पास रिजर्व्स हैं। बोरोइंग कंपनी पर बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि एट लैक्स का कंपनी पर डेट है जो कि इस यहाँ पर यहाँ पर जीरो यहाँ पर शो किया हुआ है, तो डेट फ्री कंपनी है गाइस। और शेयर होल्डिंग यहाँ पर मेंशन नहीं है गाइस, बट अच्छे खासे शेयर होल्डिंग पैटर्न है इसका। अगर आप चेक करेंगे तो आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आपको आप जो भी एप्लीकेशन यूज़ करते होंगे वहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा। तो अच्छे खासे शेयर होल्डिंग है गाइस, आपको अच्छे खासे टारगेट ये स्टॉक दिखा दिखा सकता है। अगर Mac power C N C machines limited को आप बाय करना चाहते हैं कल बाय कर सकते हैं गाइस, आपको 400 तक के टारगेट ये स्टॉक दिखा सकता है। और बाकी जैसा कि थंब रूल है गाइस, सात से दस परसेंट का प्रॉफिट मिलता है आपको। कल nine thirty five, nine fifteen पर आप इस स्टॉक को बाय कीजिए, आपको अपसाइड मूवमेंट आपको इस स्टॉक में हंड्रेड परसेंट जा, जाते हुए दिखाई देगा। तो चलते हैं गाइस नेक्स्ट स्टॉक की तरफ।
कंपनी का नाम है JK paper limited, paper manufacturing manufacturing company है गाइस, और seven thousand four hundred fifty one crore का मार्केट कैप है कंपनी का। इंडस्ट्री पी एटीन का है, उसके कंपैरिजन में स्टॉक का पी काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड है। सिक्सटीन का आर ओ ई है, R O R R O C है, और आर ओ ई की बात करें तो नाइनटीन परसेंट का है, बुक वैल्यू टू हंड्रेड सिक्स की है, और बुक करंट प्राइस जो है अभी स्टॉक का वो फोर फोर्टी पर चल रहा है, फोर फिफ्टी पर हाई लगा चुका है स्टॉक। कंपनी पर डेट काफ़ी ज़्यादा है guys, two thousand nine hundred twenty one crore का। और कंपनी के अगर मूवमेंट की बात करूँ तो company two fifty D M A को पूरी तरह रेस्पेक्ट कर रही है, ये देखिए, और यहाँ अभी अपसाइड जाने को स्टॉक तैयार बैठा हुआ है। इसके अलावा अगर मैं सेल्स की बात करूँ तो कंपनी ने sixteen hundred forty four crore की सेल्स जनरेट की है सितंबर क्वार्टर में, जो पिछले साल मात्र नाइन हंड्रेड फोर्टी फोर करोड़ की थी। तो यहाँ जो है सेल्स जो है काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है ईयर ओवर ईयर। और मैं वही बात करूँ अगर नेट प्रॉफिट की तो 118 से इंक्रीज़ होकर नेट प्रॉफिट इंक्रीज़ हो गया है 327। तो यहाँ भी डबल से ज़्यादा का कंपनी ने नेट प्रॉफिट दर्ज किया है। कंपनी के अगर मैं फंडामेंटल और बाकी सेल्स ग्रोथ और profit growth profit profit growth देखता हूँ तो ये सारे पैरामीटर्स पॉजिटिव है गाइस। एक साल में एक सौ छब्बीस percent, one twenty six percent का रिटर्न दिया है अपने निवेशकों को कंपनी ने। कंपनी के पास स्ट्रॉन्ग रिजर्व three thousand three hundred twenty four crore के रिजर्व हैं, बोरोइंग मात्र two thousand nine hundred twenty one crore की है। और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग की तो आप देखेंगे ज़बरदस्त forty one, forty nine percent से ज़्यादा की, यानी फिफ्टी परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी है प्रमोटर्स की। एफ आई एस की बात करें तो सिक्स परसेंट की हो चुकी है, जो एफ आई एस ने हाल ही में इंक्रीज़ की अपनी स्टेक। डी आई एस की होल्डिंग की बात करें तो four point four six percent की है और पब्लिक की होल्डिंग मात्र थर्टी नाइन परसेंट की है। तो जेके पेपर पेपर लिमिटेड स्टॉक को आप बाय करके चल सकते हैं guys, for target of four seventy four eighty का आपको टारगेट दिखा सकता है जेके पे, जेके पेपर। और अभी पेपर स्टॉक के ज़्यादातर जो स्टॉक्स हैं गाइस पेपर इंडस्ट्री के, वो उनमें सब में तेज़ी बनी हुई है, तो आप इस स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं। चलते हैं अब नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। कंपनी जो है J B M auto limited stock का नाम है गाइस, ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में डील करती है, जो कि स्पेयर पार्ट्स वगैरह और एसेसरीज मैन्युफैक्चर करती है कंपनी। Five thousand six hundred forty four crore का मार्केट कैप है, इंडस्ट्री पी ट्वेंटी थ्री का है, उसके कंपैरिजन में स्टॉक का पी थर्टी वन का है। आर ओ सी की बात करें तो thirteen percent, R O E nineteen percent, book value eighty one rupees की है, फोर सेवेंटी सेवन पर ट्रेड कर रहा है स्टॉक, सिक्स सेवेंटी सिक्स का हाई लगा चुका है स्टॉक। डेट की बात करें तो one thousand six hundred seventy two crore का कंपनी के ऊपर डेट है, डेट अच्छा खासा है कंपनी पर। अब हम इसके मोमेंट की देखते हैं कि मोमेंट कैसा चल रहा है। एक साल से स्टॉक की जो मोमेंट है गाइस वो कुछ खास नहीं दिखाई दे रही है। यहाँ पर देखेंगे ये सारा कंसोलिडेशन एरिया है, और अभी जो है अगर ये कंपनी जो है, जो इसका यहाँ पर जो लेवल है गाइस, इसका one four four seventy three, यहाँ पर है फोर थर्टीन, तो आपको ये अगर इस लेवल को क्रॉस करते हुए दिखाई देता है ना तो कंपनी का स्टॉक जो है ना वो आपको और भी ज़्यादा महंगा होता हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ इसके कंपनी के सेल्स की, तो आप देखें सितंबर क्वार्टर में 1029 करोड़ की सेल्स जनरेट की है कंपनी ने, और जो कि एक कंपनी ने 1029 करोड़ की सेल्स जनरेट की है, जो कि सितंबर क्वार्टर में मात्र 753 करोड़ की थी, तो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है सेल्स। और अगर मैं नेट प्रॉफिट की बात करूँगा इस तो 25 करोड़ से इंक्रीज़ होकर नेट प्रॉफिट जो है 36 करोड़ का हो चुका था। तो इसलिए कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया है गाइज, और अभी मूवमेंट आने वाली है स्टॉक में तो अच्छे खासे रिटर्न आपको दे सकता है। प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ सारे पॉजिटिव है गाइज। एक साल में 12% रिटर्न दिया है, कुछ खास रिटर्न नहीं दिया है। रिजर्व्स की बात करें तो 936 करोड़ का कंपनी के पास रिजर्व्स है, उसके अगेंस्ट बोरोइंग जो है डेट है वो 1600 की है, तो 900 करोड़ के आसपास का, 900 करोड़ के आसपास का कंपनी के ऊपर डेट है गाइस, अच्छा खासा डेट है। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें जो स्ट्रॉन्ग 68% के आसपास, एफ आई की होल्डिंग की 1.24%, पब्लिक की होल्डिंग, होल्डिंग जो है 31% है। तो जे बी एम ऑटो क्योंकि बड़ी कंपनी है गाइस, तो एट हंड्रेड नाइन हंड्रेड तक का इस डेट कंसिडर किया जा सकता है, क्योंकि सेल्स भी 1000 करोड़ से ऊपर की कंपनी जो है वो दर्ज कर रही है। तो J B M auto buy call है गाइस, आपको जल्दी ये पाँच सौ बीस, पाँच सौ बीस यानी फाइव ट्वेंटी, फाइव ट्वेंटी तक के टारगेट ये शॉर्ट टर्म में दिखा सकता है। तो इस स्टॉक को अपने जरूर वॉच लिस्ट में रखिए। चलते हैं हम नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। ये स्टॉक का भी नाम, जो ये जो स्टॉक है गाइस, ये भी पेपर इंडस्ट्री का है, क्वांटम पेपर लिमिटेड कंपनी का नाम है। अगर मैं बात करूँ इसके मार्केट कैप की तो थर्टीन हंड्रेड का, थर्टीन हंड्रेड करोड़ का जो है मार्केट कैप है कंपनी का। इंडस्ट्री पी 18 का है, स्टॉक का पी था 17 का है, R O C five percent, R O E one point five nine percent, book value ninety six की है, वन फिफ्टी फोर पर ट्रेड कर रहा है स्टॉक, वन एटी का हाई लगा चुका है, डेट कंपनी पर 662 करोड़ का है। और कंपनी का जो मोमेंट है वो काफ़ी टाइम तक कंसोलिडेशन में रहा है, कंपनी, कंपनी रही है, और उसके बाद में अपसाइड मूवमेंट दिखाया है इस कंपनी ने। और इसके बाद में जो इसने सपोर्ट लिया है वापस फिफ्टी डी एम ए पर सपोर्ट लिया था यहाँ पर, और अब वापस अपसाइड की तरफ जा रही है कंपनी का स्टॉक। तो ये कंपनी का तो प्राइस आपको और भी ज़्यादा महंगा होता हुआ दिखाई देगा गाइस। सितंबर क्वार्टर में 341 पर करोड़ की सेल्स कंपनी ने दर्ज की है, जो पिछले साल मात्र 200 करोड़ की थी। तो यहाँ सेल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छी इंक्रीज़ हुई है गाइस, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी इनका काफ़ी कई गुना इनका इंक्रीज़ हुआ है गाइस। आप देखेंगे नेट प्रॉफिट जो है 11 करोड़ से इंक्रीज़ हो गया 53 करोड़ हो चुका है, तो 5 गुना जो है इसका नेट प्रॉफिट हो चुका है। इसके अलावा आप देखेंगे कि इस साल काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है कंपनी ने, ये 72% से सेल्स ग्रोथ इंक्रीज़ हुई है, प्रॉफिट ग्रोथ जो है 239% से हुई है। एक साल में एक अपने आप के पैसे को 87% से इंक्रीज़ कर दिया है कंपनी के स्टॉक ने।
रिजर्व्स कंपनी के पास स्ट्रॉन्ग 836 करोड़ के रिजर्व्स हैं, बोरोइंग कंपनी पर 662 की है। तो कंपनी जो अच्छा खासा परफॉर्म कर रही है, अच्छा खासा रिजर्व्स कंपनी के पास है। अगर मैं प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करूँ तो जो स्ट्रॉन्ग 71 71% के आसपास है। एफ I S की होल्डिंग नहीं है इसमें, डी I S की भी होल्डिंग नहीं है और पब्लिक की होल्डिंग 29% से ज़्यादा की है। तो गाइस एक बाय बनता है क्वांटम पेपर्स लिमिटेड स्टॉक के लिए। इसमें पाँच परसेंट की तेज़ी थी, ऑल टाइम हाई जो है 180 का लगा चुका था। स्टॉक आपको 180 टू 190 तक के टारगेट अभी भी दिखा सकता है। अब इस स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं गाइस। तो चलते हैं अब नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। कौन सा वो स्टॉक है? कंपनी का नाम है सुदर्शन केमिकल्स लिमिटेड। इसमें आज पाँच परसेंट का पर सर्किट लगा था गाइस। और कंपनी जो है ना ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक केमिकल्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है गाइस। इसके अलावा 2746 करोड़ का मार्केट कैप है कंपनी का। इंडस्ट्री भी, स्टॉक का जो इंडस्ट्री पी है कंपनी का वो 25 का है और स्टॉक का पी काफ़ी थोड़ा सा ओवर वैल्यूड आपको दिखाई दे रहा है, बट हम कंसीडर कर सकते हैं। 29 का स्टॉक का पी है। आर ओ सी की बात करें जो अच्छी खासी है, 12% से ज़्यादा का है, 13% के आसपास, 13%। आर ओ ई की बात करें तो 16.5%, बुक वैल्यू 116 की है, करंट प्राइस थ्री थ्री नाइन्टी सेवन का है, 640 का हाई लगा चुका है, तो हाईली डिस्काउंटेड रेट पर स्टॉक अवेलेबल है। डेट की बात करें तो 968 करोड़ का कंपनी के ऊपर डेट है। मूवमेंट देखते हैं इसकी, अब तीन साल की आई थिंक हमें कुछ समझ में आ सकती है। फाइव इयर्स की ले लेते हैं, एंड टेन ईयर्स की, हाँ यहाँ थोड़ा सा हमें कुछ समझ में आ रहा है। और इवन तीन साल के भी अब हम अगर हम देखेंगे तो गाइस कुछ चीज़ें यहाँ पर समझ में आ रही हैं कि कंपनी जो है अच्छा खासा परफॉर्म कर रही है। काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हुआ हुआ था इस कंपनी का स्टॉक, हम बॉटम पे इसको बाय कर रहे हैं, अच्छी खासी मूवमेंट ये आपको दिखा सकता है स्टॉक। तो कोई नहीं जानता कि कंपनी कैसा परफॉर्म करती है। आई थिंक कंपनी का जो स्टॉक है वो थोड़ा स्लो चलता है गाइस, और लेकिन आपको अच्छे खासे रिटर्न दे सकता है कि कंपनी वापस परफॉर्म करने लग गई है। तो अगर मैं बात करूं कंपनी के सेल्स की तो 528 करोड़ की सेल्स कंपनी ने दर्ज की है, जो पिछले साल मात्र 498 करोड़ की थी। तो यहाँ जो है अच्छी खासी सेल्स कंपनी ने दर्ज की है। नेट प्रॉफिट की बात करें गाइस तो नेट प्रॉफिट जो है कंपनी का वो 22 करोड़ से कंपनी का जो डेट है वो डिक्रीज होकर 4.5 करोड़ का रह चुका है। नेट प्रॉफिट जो है गाइस डिक्रीज हुआ है, इसलिए एक बड़ा करेक्शन हुआ है, क्योंकि यहाँ तक कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया, दो क्वार्टर में कुछ खास परफॉर्म नहीं किया। इसी रीजन की वजह से कंपनी का स्टॉक काफ़ी ज़्यादा नीचे गिर चुका था, बट वापस कंपनी उस वैल्यूएशन को अटेंड कर सकती है। पेपर इंडस्ट्री सॉरी केमिकल की इंडस्ट्री है गाइस, बहुत सारे जो ग्लोबल लेवल पर कुछ प्रॉब्लम्स हुई होंगी ज़रूर, इस वजह से कंपनी के रिजल्ट्स जो है डाउन रहे हैं। बाकी कंपनी जो है अच्छा खासा परफॉर्म कर सकती है। 788 करोड़ का कंपनी के ऊपर कंपनी के पास रिजर्व है, उसके अगेंस्ट 968 करोड़ की कंपनी के पास बोरोइंग है, कंपनी के डेट है।
कंपनी जो अच्छे खासा परफॉर्म कर रही है। प्रमोटर्स की होल्डिंग भी हम देख लेते हैं कि डिक्रीज हुई है इंक्रीज हुई है गाइस। अब देखेंगे यहाँ पर प्रमोटर्स की होल्डिंग माइनर सी डिक्रीज हुई है गाइस, और ये दो जो क्वार्टर थे ये अच्छे नहीं गए हैं कंपनी के। तो बाकी इसके अलावा अगर एफ आई एस की होल्डिंग देखें वो भी माइनर से डिक्रीज हुई है गाइस, और डी आई एस की होल्डिंग जो है fourteen point eight one eight percent की है, पब्लिक की holding four point forty four पर, फोर्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा की है। Sudarshan chemical industries limited stock को बाय किया जा सकता है। कंपनी अब क्वार्टर में मतलब अब अच्छे खासे वैल्यूएशन पे आपको मिल रही है, महँगी कंपनी नहीं है। अगर मैं बुक वैल्यू से कंपेयर करूँगा इस सुदर्शन केमिकल स्टॉक को आप बाय करके चल सकते हैं, आपको शॉर्ट टर्म में अच्छे प्रॉफिट दे सकता है। लॉन्ग टर्म के लिए तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, थोड़े थोड़े बहुत बाय कर सकते हैं Stocks, और बाकी जो है ये अभी के लिए स्विंग के लिए आप इसको बाय करके चल सकते हैं कंपनी को, कंपनी के Stocks को। चलते हैं हम नेक्स्ट स्टॉक की तरफ guys. Texmaco rail and engineering company का नाम है गाइस, जो कि ये मैन्युफैक्चरिंग करती है rolling stock, hydro mechanical equipment, steel casting and rail EPCG। तो गवर्नमेंट जो है, इंडियन गवर्नमेंट आईआरसीटीसी जो है, जो रेलवे है गाइस, जो रेलवे की टेक केयर करती है कंपनी, उसको ये सर्व करती है टेक्समैको रेल। तो इंडियन गवर्नमेंट, इंडियन रेलवे को ये अपने इक्विपमेंट भी और अपनी जो, जो इक्विपमेंट होते हैं मैकेनिकल इक्विपमेंट, वो उनको प्रोवाइड करती है। 1998 से कंपनी जो है वो मार्केट के अंदर है। स्टॉक का पी जो है वो यहाँ पर डिफाइन नहीं किया होगा गाइस। इंडस्ट्री पी की बात करें 28 का है और मार्केट कैप 1883 करोड़ का है। यहाँ पर स्टॉक का पी ये डिफाइन नहीं किया गया है। बुक वैल्यू स्ट्रॉन्ग 41% की है, उसके आसपास स्टॉक जो ट्रेड कर रहा है गाइस। रिटर्न 50% का दे चुका है स्टॉक छः महीने में, तीन महीने में 22% का, 22% का, और डेट कंपनी पास, कंपनी के पास 887 का है, 65 का हाई लगा चुका है स्टॉक। अब बात करते हैं इसके मूवमेंट की कि किस तरह की मूवमेंट इसमें कंपनी में रही है अभी तक। तो कंपनी के स्टॉक की अगर मूवमेंट की बात करें तो गाइस बहुत शानदार तरीके से कंपनी मूव कर रही है। आप देखिए ये 50 डीएमए को पूरी तरह रेस्पेक्ट कर रहा है स्टॉक। ये अपसाइड है और यहाँ पर वापस अपसाइड लगाने के लिए स्टॉक तैयार बैठा हुआ है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं इस कंपनी के सेल्स की तो 484 करोड़ की कंपनी ने सेल्स जनरेट की है सितंबर क्वार्टर में, जो पिछले साल मात्र 374 करोड़ की थी, तो यहाँ सेल्स इंक्रीज हुई है गाइस। और अगर मैं वही बात करूँ अगर नेट प्रॉफिट की तो आप देखेंगे कि 6 करोड़ से नेट प्रॉफिट जो है 14 करोड़ का हो चुका है। तो यहाँ भी सेल्स, सॉरी, यहाँ भी नेट प्रॉफिट कंपनी को जो, कंपनी को जो मुनाफा हुआ है वो 600 से 14 करोड़ यानी डबल से भी ज़्यादा का हो चुका है।
इसके अलावा अगर रिजर्व्स की बात करें तो 1287 करोड़ के कंपनी के पास रिजर्व्स हैं, 887 करोड़ की कंपनी के पास बोरोइंग है। डेट फ्री कंपनी को कंसिडर किया जा सकता है। कंपनी के जो नेट कैश फ्लो है गाइस वो भी इंक्रीज हो रहा है। आप देखेंगे सिक्स करोड़ तक अभी वो थर्टी थ्री करोड़ का है, तो कंपनी के ऊपर अच्छा खासा कंपनी के पास नेट कैश फ्लो है, यानी रिजर्व्स हैं, पैसा है अच्छा खासा। डेट डेटर डेज की बात करें तो डिक्रीज हो रहे हैं गाइस, ये भी पॉजिटिव चीज़ है। मेरे ध्यान में आया तो मैंने दिखा दिया आपको। 58% से ज़्यादा की हिस्सेदारी है प्रमोटर्स की, 1.72% की हिस्सेदारी एफ आई एस की जो हाल ही में इंक्रीज हुई है। सेवन डी I S की होल्डिंग की बात करें तो 7.69% की है, पब्लिक की होल्डिंग 32% की है। मोमेंटम कॉल का मजा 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 लिया जा सकता है गाइस, अच्छा खासा प्रॉफिट आपको ये स्टॉक दे सकता है। Texmaco rail and engineering limited stock, इसको बाय करके चल सकते हैं आप लोग। अब चलते हैं गाइस नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। कंपनी का नाम है guys confidence petroleum India limited. Petroleum की कंपनी है गाइस, एलपीजी सिलेंडर्स वगैरह ये इन इस डिवीजन में भी है कंपनी। आप देखेंगे कि मार्केट कैप 2441 करोड़ का, इंडस्ट्री पी 26 का है और इसके कंपैरिजन में स्टॉक का पी थोड़ा सा ओवर वैल्यूड दिखाई दे रहा है। आर ओ सी की बात करें जो स्ट्रॉन्ग 17% से ज़्यादा की है, आर ओ ई की बात करें 14% से ज़्यादा की है, बुक वैल्यू 25 की है, करंट प्राइस 86 का है और अपने ऑल टाइम हाई के पास कंपनी का स्टॉक आपको दिखाई दे रहा है। डेट की बात करें कंपनी पर 185 करोड़ का कंपनी के ऊपर डेट है। कंपनी ने छः महीने में 78% की रिटर्न, तीन महीने में 15% की रिटर्न अपने निवेशकों को दे चुकी है। और अगर मैं सिक्स मंथ्स की अगर मैं मूवमेंट दिखाता हूँ आपको कंपनी का, आप देखिए कितने प्यार से कंपनी जो है और अपने फिफ्टी डी एम ए को पूरी तरह रेस्पेक्ट कर रही है। ये तीन महीने से अगर मैं मूवमेंट की बात करूँ तो कंपनी जो है आपको अगस्त से प्रॉपर आपको एक अपने सपोर्ट पर दिखाई दे रही है फिफ्टी डी एम ए के। सेल्स की बात करें तो 461 करोड़ की कंपनी ने सेल्स जनरेट की है, जो पिछले साल मात्र 428 करोड़ की थी, तो यहाँ सेल्स इंक्रीज हुई है। अगर मैं नेट प्रॉफिट की बात करूँ तो 35 करोड़ से नेट प्रॉफिट डिक्रीज होकर 25 का रह चुका है। थोड़ा सा यहाँ पर 1720 का डिफरेंस है, डिफरेंस है अच्छा खासा। अब मैं वही बात करूँ अगर कंपनी के रिजर्व्स के साथ देखेंगे, कंपनी के पास स्ट्रॉन्ग रिजर्व्स हैं 700 करोड़ से ज़्यादा के ज़्यादा के बोरोइंग जो है कंपनी पर मात्र 185 करोड़ की, तो डेट फ्री कंपनी को कंसिडर किया जा सकता है। इसके अलावा नेट कैश फ्लो जो है अब पॉजिटिव हो चुका है कंपनी का थ्री करोड़ का। और इसके अलावा अगर हम देखें कंपनी के प्रमोटर्स की होल्डिंग जो कि अभी हाल ही में इंक्रीज़ की है प्रमोटर्स ने 60% से ज़्यादा की हिस्सेदारी है प्रमोटर्स की, एफ आई एस की हिस्सेदारी है three point three four percent की और 36% की जो हिस्सेदारी है वो पब्लिक की होल्डिंग है। तो guys confidence petroleum कंपनी को आप बाय करके चल सकते हैं। आपको 98 से 100 तक के टारगेट दिखा सकता है ये स्टॉक और शॉर्ट टर्म में आप इस स्टॉक को बाय कर सकते हैं। मेरा शॉर्ट टर्म जो है गाइज वो मिनिमम आपको आपके टारगेट्स अगर दे देता है सात से दस परसेंट के तो आप एग्जिट भी कर सकते हैं प्रॉफिट लेके। और अगर आपका जो है आ, आपके टारगेट अचीव नहीं होते हैं तो आप कम से कम आपको कम से कम दस से पंद्रह दिन आपको स्टॉक को रखना चाहिए, जो भी मैं रिकमेंड करता हूँ आपको। तो ये आ, मेरी एनालिसिस है इन सारे स्टॉक्स की तरफ, आ, सारे स्टॉक्स के लिए, और आपको शॉर्ट टर्म में अच्छे खासे ये सारे स्टॉक्स जो है प्रॉफिट दे सकते हैं। अब इससे ज़्यादा इनमें ज़्यादा करेक्शन नहीं होगा। अगर कोई भी स्टॉक्स मैं रिकमेंड करता हूँ and the very next day अगर उसमें दो परसेंट या ढाई परसेंट तक की भी गिरावट होती है गाइस तो वो चलता है इतना। लेकिन मैं आपको चार्ट के बेसिस पर ही देता हूँ गाइस। अभी जैसे मैंने अरफिन इंडिया आपको स्टॉक बताया था, रिकमेंड किया था, वो नेक्स्ट डे जो है वो पाँच परसेंट गिर चुका था गाइस, बट उससे अगले दिन जो स्टॉक था वो नाइन परसेंट तक का तेज़ी की तेज़ी दिखा चुका था और अभी भी वो ग्रीन में ही चल रहा है स्टॉक। तो ऐसा नहीं है कि आपको जो भी लेवल उसके बाद में मैंने आपको लेवल भी दिए गए थे, तो इसी तरह से मैं आपको बता रहा हूँ। कॉन्फिडेंस पेट्रोलियम इंडिया लिमिटेड इस स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं गाइस। तो आज की, आज के इस वीडियो में मैंने आपको अच्छे खासे स्टॉक्स बताए गाइस। अब मैं लास्ट एक स्टॉक बता रहा हूँ आपको, अगर आपको उसका नाम जानना हो तो गाइस आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैं आपको उस स्टॉक के बारे में बता सकता हूँ जो आपको मिनिमम ट्वेंटी परसेंट तक का प्रॉफिट दे सकता है। आप, आपका ड्यूरेशन जो आपका जो हो, आपको जो रखना पड़ेगा स्टॉक को वो एटलीस्ट कम से कम पंद्रह से बीस दिन रखना होगा। आपको पंद्रह से बीस परसेंट का स्टॉक जो है वो प्रॉफिट दे सकता है। उसके लिए आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं गाइस। मैं आप उसको कंपनी का नाम बता रहा हूँ आपको, आ, कंपनी के फंडामेंटल मैं आपको दिखा रहा हूँ, बट आपको कंपनी का नाम जानने के लिए गाइस आपको मुझे कांटेक्ट करना होगा, मुझे व्हाट्सएप करना होगा। कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात, कंपनी के फाइनेंशियल्स से मैं स्टार्ट करूँगा। माइक्रो कैप कंपनी है गाइस, 486 करोड़ का मार्केट कैप है, इंडस्ट्री भी 33 का है। उसके कंपैरिजन में स्टॉक काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड आपको दिखाई दे रहा है, बट हम इसको कंसिडर कर सकते हैं कि फ्यूचरिस्टिक कंपनी है गाइस। आर ओ सी की बात करें तो 27% का है, आर ओ ई की बात करें तो 25% का, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। बुक वैल्यू 10 की है, करंट प्राइस 317 का है। कंपनी पर जो डेट है 6.60 करोड़ का है। कंपनी अपने निवेशकों को छः महीने में 105%, तीन महीने में 12% से ज़्यादा का रिटर्न दे चुकी है। अब मैं बात करता हूँ कि कंपनी के चार्ट की। अगर मैं कंपनी का चार्ट आपको दिखाऊँ, आप देखेंगे कि कंपनी का जो चार्ट है गाइस वो 50 डी एम ए को पूरी तरह रेस्पेक्ट कर रहा है। ये देखिए, आपको यहाँ से समझ में आ जाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आपसे। एक बड़ी तेज़ी आने के बाद में करेक्शन हुआ, वापस आपको अप साइड में जाता हुआ दिखाई देगा स्टॉक। तो ये कंपनी के मूवमेंट रही है कंपनी के स्टॉक की, और आपको अच्छे खासे रिटर्न दे सकता है।
कंपनी के सितंबर क्वार्टर में कंपनी ने 33 करोड़ से ज़्यादा की, यानी 33.87 करोड़ की सेल्स जनरेट की है। और ये जो सेल्स है गाइस वो लगातार कॉन्टिन्यूसली बढ़ रही है, क्योंकि इसमें सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट नहीं है, क्योंकि ये कंपनी हाल ही में लिस्ट हुई थी गाइस। इसके अलावा अगर मैं नेट प्रॉफिट की बात करूँ तो आप नेट प्रॉफिट भी देखेंगे कि जो लगातार इंक्रीज़ ही हो रहा है गाइस। यहाँ पे देखेंगे आप ये लगातार इंक्रीज़ हो रहा है, जो 99 लाख से 1.66, 0.87 और 1.07, यहाँ थोड़ा सा माइनस से डिक्रीज़ हुआ है, बट कंपनी जो है वो पॉजिटिव में और अच्छा खासा प्रॉफिट मतलब दर्ज कर रही है। कंपनी के अगर मैं बाकी सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ की बात करूं तो गाइस ये दोनों पैरामीटर्स पॉजिटिव हैं। एक साल में 500% के आसपास का रिटर्न दिया है इस स्टॉक ने। कंपनी के रिजर्व्स की बात करें तो 5 करोड़ का कंपनी के पास रिजर्व्स है और 7 करोड़ की यानी 7 करोड़ की कंपनी के पास बोरिंग है, डेट है। तो कंपनी को हम डेट फ्री कम कंसिडर कर सकते हैं, जो कि पॉजिटिव साइन है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो गाइस सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है 74% की हिस्सेदारी है प्रमोटर्स की। एफ आई एस की हिस्सेदारी की बात करूँ तो 1.27% की है। और पब्लिक की होल्डिंग की बात करूँ गाइस आप देखेंगे two point three eight, two point, two twenty three point eight eight percent की हिस्सेदारी है पब्लिक की। तो गाइस ये स्टॉक, ये जो स्टॉक मैंने आपको रिकमेंड किया है, ये जो स्टॉक गाइस मैं आपको बता रहा हूँ तो ये आपको आप समझ ही पा रहे होंगे कि मैं आपसे क्या कहना चाह रहा हूँ। आप ये upside and down trend, upside down trend, upside down trend, तो यहाँ पर जो मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट कर रहा हूँ स्टॉक को, और आपको यहाँ से स्टॉक जो है वो अपसाइड रियली दिखा सकता है। अगर मैं बात करूँ यहाँ से टू फोर्टी फाइव, जैसे सपोज ये पिछली बार लास्ट टाइम जो था टू फोर्टी फाइव पर ट्रेड कर रहा था स्टॉक, और वहाँ से तेज़ी लगा के स्टॉक ने थ्री हंड्रेड थर्टी एट तक का हाई लगाया था, हाई लगाया था। उसके बाद में ये वापस गिरा स्टॉक, सपोर्ट लेने के बाद में अब यहाँ से भी उतना ही रिटर्न दे सकता है जैसे यहाँ पर दिया है। तो कंपनी एक, एक माइक्रो कैप कंपनी है गाइस, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे नंबर पर अगर आपको नाम जानना हो इस स्टॉक का। नंबर है मेरा guys nine zero four double five four nine two three four. ये हाईली रिकमेंडेड स्टॉक है गाइस, जो मैं यहाँ यूट्यूब पर भी शेयर नहीं कर रहा हूँ आपको। आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं गाइस, और डेफिनेटली जो कम, आ, आपको बहुत मामूली से आपको एक फ़ी आपको पे करनी होगी, तभी तभी मैं आपको इसका नाम बताऊंगा गाइस। और स्टॉक काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है जो आपको लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म में अच्छे खासे प्रॉफिट दे सकता है। तो बने रहिएगा गाइस चैनल के साथ में। मैंने आपको जो आज स्टॉक्स रिकमेंड किए हैं वो स्टॉक्स के नाम मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ आपको। जिंदल पॉली इन्वेस्टमेंट मैंने आपको बताया गाइस, और दूसरा है make power C N C machines, J K पाप जे के पेपर मैंने आपको रिकमेंड किया है। इसके अलावा जो है मैंने आपको क्वांटम पेपर मैंने आपको रिकमेंड किया है। इसके अलावा जे बी एम ऑटो मैंने आपको रिकमेंड किया है।
इसके अलावा आपको सुदर्शन केमिकल मैंने आपको रिकमेंड किया है गाइस। और इसके अलावा जो टैक्स में, टैक्स में को जो कंपनी है, टैक्स में को, वो मैंने आपको रिकमेंड किया है। इसके अलावा जो कंपनी का नाम है वो है कॉन्फिडेंस पेट्रोलियम कंपनी। तो ये टोटल जो है आई थिंक एट Stocks हैं गाइस, और नाइन्थ जो Stocks है वो आपको व्हाट्सअप करने के बाद ही आपको वो डिस्क्लोज़ किया जाएगा जो कि ये स्टॉक है। तो अच्छे खासे रिटर्न मिल सकते हैं गाइस। आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं for portfolio review and for portfolio creation and for and for any kind of assistance you need. You can contact me on this number. It's nine zero four double five four nine two three four. ये मेरा नंबर है गाइस, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं या वॉइस मैसेज भी आप मुझे ड्रॉप कर सकते हैं। Thank you so much guys, happy trading, happy investing.